सभी विद्यार्थियों का स्वागत है हमारे चैनल पे। तो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं जो यूनिवर्सिटी दिल्ली यूनिवर्सिटी का जो प्रेस रिलीज़ हुआ था इसके रिगार्डिंग। I hope आप लोगों के पता होगा कि जो इस बार का जो एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम जो पैटर्न है जो दिल्ली यूनिवर्सिटी का, वो एंट्रेंस मोड पे होगा। यूजी पीजी तो पहले से ही होता था, कुछ कुछ कोर्सेज में ऐसे आ, मतलब आ, आ, वो लोग करवाते थे। बट अब जो है, जो अंडर ग्रेजुएशन जो अप्लाई कर रहे हैं स्टूडेंट जो ट्वेल्थ पास होके और दिल्ली यूनिवर्सिटी में आ, मतलब एडमिशन लेना चाहते हैं, तो उन सभी के लिए ये इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन जारी किया गया था। तो इसके बारे में सबको पता होगा, मैं इसके बारे में बताने आपको बिल्कुल भी नहीं आया हूँ, बल्कि मैं आपको जो आपका एंट्रेंस होगा उसके रिगार्डिंग कुछ यहाँ पे बात करने वाला हूँ। तो जो भी I know इस चैनल पे काफ़ी सारे लाइब्रेरी के स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, सारे ही लाइब्रेरी के स्टूडेंट हैं, तो आप लोग टेंशन ना लें, लाइब्रेरी के वीडियोस आपका कॉन्टीन्यूसली बना रहेगा। बट because अभी स्टूडेंट लोगों का काफ़ी कमेंट आया था कि सर जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के जो एंट्रेंस है उसके रिगार्डिंग आप थोड़े वीडियो बनाएं, हमारे जो भाई बहन जो भी हैं उन लोगों को कुछ समझ में नहीं आ रहा, because ये फर्स्ट टाइम है जब दिल्ली यूनिवर्सिटी ऐसे एंट्रेंस जो है एग्ज़ाम ले रही है। तो इसमें बेसिकली क्या बात की गई है, आपने पढ़ा होगा, आपने फॉर्म भी भर दिया होगा। तो जिन स्टूडेंट ने फॉर्म भरा है, आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं कि प्लीज़ करके ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि बाकी स्टूडेंट तक भी इसका नोटिफिकेशन जो है वो पहुंच सके। बिकॉज़ हम फ्यूचर में आए कई सारे वीडियोस लेके आने वाले हैं जिस जो कि आपको हेल्प करेगा related to your entrance exam. तो एंट्रेंस एग्ज़ाम में किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्या पॉसिबिलिटीज़ है, बिकॉज़ अभी तक उन्होंने कोई ऐसा सिलेबस है या ऐसा एग्ज़ाम पैटर्न कुछ ऐसा बताया नहीं है कि किस तरीके के आपके मतलब जो एग्ज़ाम जो होंगे वो किस तरीके से होंगे। तो एक तरह से वो कॉमन एंट्रेंस एग्ज़ाम है जो कि आप नॉर्मली किसी भी एंट्रेंस एग्ज़ाम आपने दिया होगा, जैसे जामिया मिलिया इस्लामिया हो गया, किसी भी मतलब कोर्स के लिए आप एंट्रेंस एग्ज़ाम जो देते हैं उसी उसी के तरह ये भी एक तरह से मतलब एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा। तो कॉमन का मतलब क्या है कि हर किसी को वही सेम एग्ज़ाम दे के क्वालिफिकेशन क्वालिफाई करके आपका एडमिशन होने वाला है दिल्ली यूनिवर्सिटी में। तो मैं कुछ आपको चीज़ें बताने वाला हूँ। एक तो ये प्रेस रिलीज़ आपने पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा होगा तो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे बताया गया है कि 27 जून से लेके जुलाई 8 तक मतलब आपका एंट्रेंस जो है ये कराया जाएगा। बट अभी तक तो कोई नोटिफिकेशन आया नहीं है, तो ये मे बी थोड़ा एक्सटेंड हो सकता है बिकॉज़ थोड़े दिन चार छः तक मतलब ऑलमोस्ट जो है जो स्टूडेंट बारहवीं वाले स्टूडेंट हैं जिन्होंने सीबीएसई से एग्ज़ाम दिया था उनका ख़त्म हुआ है, तो थोड़ा टाइम लगेगा उनका फिर रिज़ल्ट आने में भी, तो इसीलिए थोड़ा और हो सकता है कि जुलाई के मिड में एग्ज़ाम हो, तो we never know कब होगा एग्ज़ाम, बट हाँ जुलाई में तो कंफर्म है कि जुलाई में आपका एग्ज़ाम होगा। तो यहाँ पे मैं क्या बात करने वाला हूँ कि आप लोगों का जो जो इग्नू, जो भी मतलब दिल्ली यूनिवर्सिटी से कर रहे हैं उनके लिए कि किस तरीके के क्वेश्चन जो पॉसिबल क्वेश्चन हो सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आप हिस्ट्री से अप्लाई किए हैं, मैं आपको फॉर्म भी दिखाऊंगा, एक स्टूडेंट का फॉर्म है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप अगर किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के रिलेटेड अगर आप अप्लाई कर चुके हैं ऑलरेडी, तो आपको मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ उसी सब्जेक्ट से रिगार्डिंग आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। हाँ, उस क्वेश्चन उस सब्जेक्ट से रिलेटेड आपको तो पढ़ना ही पड़ेगा डेफिनेटली, बट आपको कॉमन का मतलब क्या है, कॉमन इन द सेंस कि कोई भी हो जो भी बी एस बी ए करना चाहता है, जैसे बी ए का अलग होगा definitely, B A B com और बी एस सी का सेम सेम तो नहीं करेंगे, तो बी ए का अलग होगा, बी कॉम का अलग हो, होगा और बी एस सी का अलग हो, हो सकता है। तो इस तरीके से बाइफर्केशन ये सब हम मतलब ऐसा लगा रहे हैं कि इस तरीके से होगा, बट डेफिनेटली ऐसे ही होना चाहिए, बिकॉज डेफिनेटली क्योंकि एक बीए में एडमिशन लेने वाला स्टूडेंट एक मैथमेटिक्स या फिर एक ऐसी सब्जेक्ट जैसे आ, जैसे कि साइंस है, साइंस हो गया, उसके थोड़े अलग क्वेश्चन हो सकते हैं, तो वो मे बी वो नहीं डील कर पाएगा, उतना लेवल ऑफ मतलब क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाएगा। तो वही है कि अभी नेगेटिव मार्किंग है नहीं है, ये सारी बातें हम देखेंगे अभी, क्योंकि अभी कुछ भी क्लियर नहीं किया गया है, सिर्फ इस प्रेस में यही लिखा गया है कि आप लोगों का एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा और उसमें आप लोगों को मतलब एंट्रेंस एग्ज़ाम देके और फिर आपका एडमिशन होगा। तो कुछ साइट्स भी हैं, उनका मैं लिंक डाल दूंगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहाँ पे आप जाके कुछ इन्फॉर्मेशन अपने लेवल से अपने सब्जेक्ट से रिगार्डिंग आप आ, देख सकते हैं। तो अब मैं आपको लेके चलता हूँ कुछ कुछ ऐसे मतलब यहाँ पे स्टूडेंट है जिन्होंने अप्लाई किया है और उनका फॉर्म मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि किस तरीके से उन्होंने अप्लाई किया है, क्या-क्या उन, उनको मतलब सब्जेक्ट चॉइसेस वगैरह क्या-क्या चीज़ें मिली हुई हैं, तो वो मैं आपको साथ में दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये एक फॉर्म है, एक स्टूडेंट ने भरा है, चंदन कुमार ने। तो यहाँ पे Common University Entrance Test जो कि 2020 में, और मतलब मोस्ट प्रोबेबली ऐसा मतलब लग रहा है कि ये एनटीए जो है वो कंडक्ट कराएगी आपके एग्ज़ाम, एनटीए या यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, इन दोनों में से मतलब ज़्यादा चांसेस है कि एनटीए ये एग्ज़ाम जो है वो करवाएगी। तो इसमें कुछ डिटेल है, जैसे कि यहाँ पे देखें, यहाँ पे जैसे इन्होंने यहाँ पे लैंग्वेज फॉर सेक्शन के लिए यहाँ पे डाला है। तो यहाँ पे जैसे कि इन्होंने लास्ट में दिखा देता हूँ मैं आपको, इन्होंने लास्ट में university of Delhi BA program के लिए इन्होंने अप्लाई किया है। तो बीए प्रोग्राम के लिए अप्लाई किया है तो बीए प्रोग्राम में मल्टीपल सब्जेक्ट जो है आपको मिलते हैं, लाइक आपके दो मेन सब्जेक्ट होते हैं और दो जो दो सब्जेक्ट होते हैं वो बदलते रहते हैं, मतलब सेमेस्टर टू सेमेस्टर। तो यहाँ पे इन्होंने जो अप्लाई किया है हिंदी के लिए, हिंदी है पहला, पॉलिटिकल साइंस एंड हिस्ट्री। तो तीन सब्जेक्ट जो है इनका मेन, मतलब दो इनका मेन सब्जेक्ट रहेगा जिसमें आपका इनका हिस्ट्री एंड पॉलिटिकल साइंस जो रहेगा ये इनका मेन सब्जेक्ट रहेगा, और बाकी के जो दो हैं वो बदलते रहेंगे, मतलब जैसे मैंने आपको बताया। तो और इसमें आपको सेंटर का भी यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, जैसे centre centre for preference one हो गया, प्रेफरेंस टू, तो चार प्रेफरेंसेस दिए गए हैं, आपने भी दिया होगा। तो इस तरीके से पूरा फॉर्म का है, पूरा आपने भरा होगा तो आपको पता होगा। तो अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट हो जो जिन्होंने भरा हो तो प्लीज़ करके आप तो कमेंट बॉक्स में आ, मतलब करें ही कि आपको किस तरीके से हेल्प चाहिए और किस तरीके से हम आपकी हेल्प कर सकते हैं। डेफिनेटली कौन सा मतलब आपने सब्जेक्ट कोर्स के लिए भरा है, जैसे किसी ऑनर्स कोर्स के लिए भरा है, किसके लिए भरा है, तो वो आप प्लीज़ करके मतलब स्पेसिफाई कर दें। बिकॉज यहाँ पे एक स्टूडेंट का यहाँ पे आया था जिन्होंने यहाँ पे बीए प्रोग्राम के लिए भरा है। तो कॉमन एंट्रेंस एग्ज़ाम में किस तरीके क्वेश्चन आ सकते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मैं कोशिश करूँगा कि आपको वो क्वेश्चन थोड़े बहुत जो है पॉसिबल क्वेश्चन जो है मैं आपको आपको बताऊँ और उससे रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन अगर हो सकता है तो दे सक, मतलब अगर पॉसिबल हो तो मैं आपको प्रोवाइड करूँ, जो कि ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन होगा। अब कुछ इन्फॉर्मेशन मैं इस बीए प्रोग्राम, क्योंकि स्टूडेंट ने बीए प्रोग्राम से भरा है तो इससे रिलेटेड मैं कुछ इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करना चाहता हूँ। तो अब मैं अब उस इन्फॉर्मेशन पे आपको लेके चलते हैं सीधे। तो स्टूडेंट यहाँ पे देख ले बीए प्रोग्राम में जिन्होंने भी एनरोल किया है तो बीए प्रोग्राम का क्या यहाँ पे कैसे सिलेक्शन होगा, क्या होगा, तो ये पूरा यहाँ पे बताया गया है। ये जो है ये हम ग्रुप में डाल देंगे, एक Micky min करके ग्रुप है इसी चैनल पे, आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो व्हाट्सअप का ग्रुप है और जो टेलीग्राम का ग्रुप है दोनों का लिंक मिल जाएगा आपको, उसको आप ज़रूर ज्वाइन करें। वहाँ से आपको काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन जो है आपको मिलने वाले हैं, जो भी कुछ पीडीएफ होगा या फिर कोई ऐसे इन्फॉर्मेशन होगा तो हम वहीं पर डाल दिया करेंगे। तो जो भी कैंडिडेट्स हैं जो अप्लाई कर रहे हैं मतलब एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए, any of the following subject combination यहाँ पे इन्होंने बता रखा है। लाइक फर्स्ट में है एनी वन लैंग्वेज, जैसे हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया, कुछ भी हो गया। uh, फिर प्लस एनी टू सब्जेक्ट जो कि आपका मेन सब्जेक्ट होता है, B one plus any one subject जो कि इधर लिस्ट वन में से हो सकता है, लिस्ट बी ए से हो सकता है या बी टू से हो सकता है, या combination of any two एनी लैंग्वेज हो सकता है। तो इस तरीके से बहुत सारे कॉम्बिनेशन होते हैं। आप अगर वहाँ पे आपने भरा होगा, जैसे मैंने आपको बीए प्रोग्राम का बताया कि उनका दो मेन कोर्स सब्जेक्ट था, like political science and history था, तो वो दो मेन उनका कोर्स सब्जेक्ट था और प्लस दो सब्जेक्ट जो है उनको मिलेगा, एक तो हिंदी मिलेगा और एक इंग्लिश मिलेगा, और फिर टाइम टू टाइम वो जो वो भी जो सब्जेक्ट हैं वो चेंज होते रहेंगे। तो इस तरीके से जो है पूरा यहाँ पे इनका सिस्टम होता है बीए प्रोग्राम वाले स्टूडेंट के लिए। बाकी जो ऑनर्स के स्टूडेंट होते हैं उनको भी लैंग्वेज कोर्स मिलता है, तो उनके लिए भी अगर आप लोग जिन्होंने भी अप्लाई किया है किसी भी ऑनर्स कोर्स के लिए, चाहे हिस्ट्री हो गया, पोल साइंस हो गया, ज्योग्राफी हो गया, किसी भी ऑनर्स कोर्स के लिए, तो आप लोग प्लीज़ करके वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें कि आपको भी एंट्रेंस से रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए। हम जल्द से जल्द कोशिश करेंगे आपको एंट्रेंस से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन और प्रोवाइड करने के लिए, और किस तरीके से आप प्रिपरेशन करें उसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँगा, जिसमें आपको मैं अच्छे से बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप एंट्रेंस के लिए प्रिपरेशन करें, अपने आप को किस तरीके से लिए, किस तरीके के आप मतलब बुक पढ़ें, क्या करें कि आप एंट्रेंस जो है आपका अच्छा जाए। जब आप Delhi University के वेबसाइट पर आप जाएंगे, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो वहाँ पे आपको UG Admission के रिगार्डिंग यहाँ पे कुछ ऐसे मतलब पेज खुल के आएगा, जहाँ पे देखिए eligibility and seat matrix, structure for common entrance examination test 2022, important points, general guidelines, reservation जो पॉलिसीज़ होती हैं, डिस्क्लेमर हो गया या Undergraduate Curriculum Framework, तो इसके रिगार्डिंग जो Common University Entrance Test, तो ये पूरा यहाँ पे उन्होंने पॉइंट पॉइंट करके डाल रखा है। यहाँ पे आप ज़रूर जाएं, विजिट करें और आप यहाँ से आपको और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड होगा। बाकी मैं जो इन्फॉर्मेशन आपको दे रहा हूँ वो तो आपको हेल्पफुल रहेगा ही। आपको किसी प्रकार का भी कोई भी यहाँ पे डाउट हो तो प्लीज़ करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। और आप अगर UG में एडमिशन लेना चाहते हैं, चाह रहे हैं, या एडमिशन के लिए ऑलरेडी आपने अप्लाई कर दिया चाह रहे हैं, तो फिर तो आप तो आप नहीं कर सकते, because already जो डेट है वो मतलब निकल गया है। तो जिन्होंने अप्लाई किया है उन तक ये वीडियो जाए, उनकी हेल्प हो सके, इसके रिलेटेड आप प्लीज़ करके एक छोटा सा काम कर सकते हैं, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों में, ताकि ये वीडियो जो है हर किसी तक पहुंच सके। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट लेक्चर में किसी अलग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।